व्याख्यान में आप सबका स्वागत है। पिछले व्याख्यान में हमने अनुमान प्रमाण का लक्षण पढ़ा था तथा उससे प्राप्त होने वाले ज्ञान को समझा था कि जो अनुमान प्रमाण से ज्ञान प्राप्त होता है, हमें यथार्थ अनुभव जो प्राप्त होता है उसे अनुमिति कहते हैं। आज हम उस अनुमान प्रमाण के भेदों का अध्ययन करेंगे। अनुमानम द्विविधम। अनुमान प्रमाण दो प्रकार का होता है, स्वार्थम परार्थम च, स्वार्थ और परार्थ। अनुमान दो प्रकार का होता है, स्वार्थ और परार्थ, अर्थात स्वार्थ अनुमान और परार्थ अनुमान। तत्र स्वार्थम स्वानुमिति हेतु, इनमें जो स्वार्थ अनुमान होता है यह स्वयं की अनुमिति का हेतु होता है, अर्थात वह अनुमिति ज्ञान जो कोई ज्ञाता स्वयं प्राप्त करता है, अपने लिए प्राप्त करता है, स्वयं ही प्राप्त करता है, तो स्वयं को होने वाली अनुमिति का जो हेतु होता है वह स्वार्थ अनुमान होता है। इसके बल पर ज्ञाता केवल स्वयं ज्ञान प्राप्त करता है, अनुमिति नामक ज्ञान प्राप्त करता है। तथा जैसे तथा ही स्वयमेव भूयो दर्शनेन यत्र धूमस्तत्राग्नि इति मानसादौ व्याप्तिं गृहीत्वा पर्वत समीपं गतः। स्वयमेव कोई व्यक्ति स्वयं ही भूयो दर्शनेन बार बार इस व्याप्ति को देखकर, कौन सी व्याप्ति को देखकर, यत्र धूमस्तत्राग्नि, जहाँ धुआं होता है वहाँ आग होती है, इति मानस आदौ रसोई आदि में इस साहचर्य नियम को देखकर, व्याप्तिम गृहीत्वा और उस कार्य और कारण से संबंधित जो साहचर्य नियम है उस व्याप्ति को लेकर, नियम स्वरूप व्याप्ति को ग्रहण करके पर्वत समीपम गतः, कभी पर्वत के पास गया। तदगते वहां पर जाने पर अग्नौ संदिहान पर्वते धूमम पश्यन व्याप्तिम स्मृति, वहां पर उस पर्वत पर धुएं को देखते हुए उसके आधार पर अग्नि का संदेह करते हुए जाकर उसने धुएं को देखा पर्वत पर, और उस उठते हुए धुएं के आधार पर उसे, उसे यह संदेह हुआ कि इस पर्वत पर आग भी है। उसमें संदेह करते हुए वह व्याप्तिम स्मृति, उस अब उसको निश्चय नहीं है कि है नहीं, तो इसके लिए वह क्या करता है, व्याप्ति का स्मरण करता है कि यत्र धूमस्तत्र अग्नि, जहाँ धुआं होता है वहाँ आग होती है। तदनंतरम और इसके पश्चात वन्य व्याप्य धूमान अयम पर्वत इति ज्ञानम उत्पद्यते, उसे यह ज्ञान हो जाता है कि आग से व्याप्त धुएं से युक्त यह पर्वत है। उसे इतना ज्ञान हो जाता है, बोध हो जाता है कि यह कोरा धुआं नहीं है। जिस आग के बारे में वह संदेह कर रहा था, अब उसे इतना बोध हो जाता है कि यह धुआं आग से व्याप्त है, अर्थात यह जो पर्वत पर धुआं उठ रहा है वह कोरा न होकर किससे व्याप्त है, अग्नि से व्याप्त है। अयमेव लिंग परामर्श इत्युच्यते, यह लिंग का परामर्श कहा जाता है।
तस्मात् पर्वत वह्निमान इति ज्ञानम अनुमिति ही उत्पद्यते। इस लिंग परामर्श के पश्चात पर्वत आग से युक्त है, यह अनुमिति नाम का ज्ञान उत्पन्न होता है। तत् एतत् स्वार्थानुमानम, यह संपूर्ण इस अनुमिति ज्ञान को देने वाला जो प्रमाण है, स्वयं को जो अनुमिति का बोध कराने वाला है, वह स्वार्थ अनुमान कहा जाता है। एक बार अर्थ और देखते हैं कि अनुमान प्रमाण दो प्रकार का होता है, स्वार्थानुमान और परार्थानुमान। जो स्वार्थानुमान है वह स्वयं की अनुमति का हेतु होता है। जैसे स्वयं कोई व्यक्ति रसोई आदि में जहाँ धुआँ होता है वहाँ आग होती है, इस तरह के साहचर्य नियम को बार बार देखकर इसी साहचर्य नियम या व्याप्ति को ग्रहण करके पर्वत के समीप जाता है और वहाँ निकलते हुए धुएँ को देखकर अग्नि का उस पर्वत में संदेह करता है कि यहाँ आग भी होनी चाहिए, और संदेह करते करते करने के साथ वह व्याप्ति को भी स्मरण करता है कि जहाँ धुआँ होता है वहाँ आग होती है, यह प्रत्यक्ष कर चुका है वह रसोई आदि में। तो इस व्याप्ति के बल से उसको इसके पश्चात स्मरण करने के पश्चात यह ज्ञान होता है कि यह पर्वत आग से व्याप्त धुएँ से युक्त है, और यही ज्ञान जो प्रामाणिक हो जाता है कि यदि यहाँ हेतु है तो यहाँ पर साध्य भी है। इसको लिंग परामर्श कहा जाता है और इसके पश्चात उसे अनुमिति नाम का ज्ञान होता है कि यह पर्वत आग से युक्त है, ये विशुद्ध ज्ञान हो जाता है। तदेत स्वार्थ अनुमानम, स्वयं को होने वाला जो अनुमिति ज्ञान है उस का जो हेतु होता है उसे स्वार्थ अनुमान कहते हैं। यहाँ पर एक बात समझने की यह है कि व्याप्ति को ग्रहण करना और उसको स्मरण करना, व्यक्ति का इस अनुमान के लिए, इस अनुमिति ज्ञान के लिए व्याप्ति को ग्रहण करना आवश्यक है और स्मरण करना भी आवश्यक है। यदि उसने ग्रहण नहीं किया, प्रत्यक्ष नहीं देखा तो स्मरण कैसे करेगा, और ग्रहण कर लिया है किंतु वहाँ जाकर भूल गया, उसे याद नहीं आ रहा कि जहाँ धुआँ होता है वहाँ आग होती है, तो भी वह उसका परामर्श नहीं कर सकता। अतः व्याप्ति का ग्रहण और स्मरण दोनों आवश्यक होते हैं। परार्थानुमान क्या होता है? यत्तु स्वयमेव धूम धूमात् अग्निम अनुमाय अनुमाय पर प्रतिपत्त्यर्थम पंच अवयव वाक्यम प्रयुक्ते तत्परार्थानुमानम। जब कोई व्यक्ति स्वयं धुएँ से अग्नि का अनुमान करके दूसरे को अनुभावित कराने के लिए, उस अनुमिति का बोध कराने के लिए पाँच अवयवों से युक्त वाक्य का प्रयोग करता है तो वह परार्थ अनुमान कहा जाता है। स्वयं तो उसने अनुमान कर लिया कि जहाँ धुआँ होती है वहाँ आग होती है, किंतु यही बात यदि वह व्यक्ति दूसरे को बताना चाहता है तो उसके लिए उसे पाँच अवयव वाले, हिस्से वाले, भाग वाले वाक्य का प्रयोग करना होता है। यथा जैसे कैसे करेगा वो पाँच वाक्यों का प्रयोग? इस तरह से उसे अनुमिति कराएगा कि पर्वतो वन्यमान, यह पर्वत अग्नि से युक्त है, पहले बताएगा। हेतु प्रस्तुत करेगा धूमत धूमत्वात्, धुएँ से युक्त होने के कारण। व्यक्ति पूछ सकता है, आपको कैसे पता कि यहाँ पर पर्वत में आग है? तो वो कहेगा, कारण प्रस्तुत करेगा, धुआँ दिखाई दे रहा है। फिर बताएगा कि ऐसा कैसे ये आवश्यक है कि जहाँ धुआँ होगा वहाँ आग होगी, तो उसके लिए उदाहरण प्रस्तुत करेगा। यो यो धूमान सहसे वह्निमान यथा मानस है, जो जो धुएँ से युक्त होता है वह वह आग से भी युक्त होता है, जैसे रसोई, मानस रसोई। तथा चायम, यह पर्वत भी वैसा है, अर्थात धुएँ से युक्त है, तस्मात् तथा इसलिए वैसा है, अर्थात आग से भी युक्त है। इति। अनेन प्रतिपादित लिंगात् पर अपि अग्नकम प्रतिपद्यते। इस हेतु के आधार पर प्रतिपादित की गई इस पंच अवयव वाले हेतु जो है वाक्य के आधार पर दूसरा व्यक्ति भी अग्नि का ज्ञान प्राप्त कर लेता है। अब यहाँ पर ये आया कि क्या इन पाँच अवयवों के कोई नाम भी हैं या ये इसी रूप में हैं, तो बताते नहीं, इनके नाम हैं। कौन कौन से नाम हैं? तो बताते हैं प्रतिज्ञा हेतु उदाहरण उपनय निगमनानि पंच अवयवाः। प्रतिज्ञा हेतु संधि करेंगे अलग अलग विच्छेद तो हो जाएगा हेतु प्लस उदाहरण प्लस उपनय और निगमन। प्रतिज्ञा हेतु उदाहरण उपनय और निगमन पंच अवयवा, ये इस अनुमान प्रमाण के पाँच अवयव हैं, हिस्से हैं, भाग हैं। बताते हैं कि प्रतिज्ञा कौन से का नाम है, तो जो सबसे पहले आया कि पर्वतो वन्यमान, पर्वत आग से युक्त है, इति प्रतिज्ञा, ये प्रतिज्ञा कहा जाता है। धूमतत्वात् इति हेतु, जो हमने कारण प्रस्तुत किया पंचमी में, वो हेतु कहा जाता है, जिसके कारण हम ये कहते हैं कि पर्वत आग से युक्त है। तीसरा जो उदाहरण है, यो यो धूमवान स से वन्यमान यथा महानसा, जो जो धुएँ से युक्त होता है वह वह आग से युक्त होता है, जैसे रसोई, ये उदाहरण कहा जाता है। तथा चायम इति उपनय, फिर हम कहते हैं कि यह पर्वत भी धुएँ से युक्त है, यह उपनय कहा जाता है। और अगला तस्मात् तथा इति निगमनम, और यह पर्वत आग से युक्त है, यह जो है निगमन कहा जाता है, अर्थात यह निष्कर्ष रूप ज्ञान उसे हो जाता है, निशेष रूप से वह उसका ज्ञान प्राप्त कर लेता है, इसलिए इसको निगमन कहते हैं। पहले वाले में नज़दीक पहुँचता है और पांचवा जो अंग है उसमें वह शुद्ध ज्ञान प्राप्त कर लेता है।
स्वार्थ अनुमिति परार्थ अनुमित्योर लिंग परामर्श एव कारणम। अब यहाँ बताते हैं कि चाहे ये जो दो प्रकार का ज्ञान होता है, एक तो व्यक्ति जो स्वयं प्राप्त करता है, एक दूसरे को प्राप्त कराता है। स्वार्थ अनुमिति, स्वार्थ अनुमान और परार्थ अनुमान के बल पर जो दो प्रकार का ज्ञान प्राप्त होता है स्वयं को या दूसरे को, तो उसको कहा जाएगा स्वार्थ अनुमिति और परार्थ अनुमिति। तो स्वार्थ अनुमिति और परार्थ अनुमिति इन दोनों का जो कारण होता है वो लिंग परामर्श है। ये अनुमान प्रमाण का जो मूल होता है लिंग परामर्श वही होता है। इनमें दोनों प्रकार की अनुमिति में लिंग या हेतु का परामर्श या निश्चय या निर्णय ही मूल कारण होता है। तस्मात् लिंग परामर्श अनुमानम, इसलिए लिंग परामर्श को भी अनुमान कहा जाता है। यहाँ पर आ, जो अनुमान प्रमाण का दूसरा जो लक्षण है वो हेतु के आधार पर दिया गया है। इस तरह से हमने देखा कि एक जो लक्षण है वो कल हमने पढ़ा था कि साध्य के आधार पर प्रस्तुत किया गया है अनुमिति करणम, वहाँ पर अनुमिति के करण के रूप में अनुमान को परिभाषित किया गया। और आज जो हमने अनुमान प्रमाण का दूसरा लक्षण पढ़ा है वह हेतु के आधार पर किया गया है कि एक लक्षण तो हो गया अनुमितिकरणम अनुमानम, और जो दूसरा लक्षण हेतु के परामर्श के आधार पर हुआ लिंग परामर्शो अनुमानम, लिंग का परामर्श भी अनुमान कहा जाता है। इस तरह से हमने यहाँ अनुमान प्रमाण के भेद पढ़े आज और एक नया लक्षण पढ़ा कि लिंग परामर्श को भी अनुमान कहते हैं। इससे संबंधित प्रश्न जो लघुत्तरात्मक हो सकते हैं वो ये हो सकते हैं कि अनुमानम कति विधम, तो हम बताएंगे अनुमानम द्विविधम, स्वार्थम परार्थम च। और इसके पश्चात ये भी हो सकता है कि अनुमान परार्थ अनुमान से पंच अवयवः के, परार्थ अनुमान के जो पांच अवयव हैं वो कौन कौन से हैं, तो आप बताएंगे कि प्रतिज्ञा हेतु उदाहरण उपनय निगमनानि परार्थ अनुमानस्य पंच अवयवाः भवन्ति। इस तरह से हम इन लघु उत्तर वाले प्रश्नों को भी यहाँ से समझ सकते हैं। आज इतना ही, शेष जो अंश का अध्ययन है वो हम आगामी व्याख्यान में करेंगे। आप सभी का कल्याण हो। जय तो भारत।